आज हम सिक्स के लेशन बेटी के नाम पत्र पाट पड़ेंगे और यहाँ पर एक चित्र दिया गया और इस चित्र में एक लड़का है थैली है और लड़का के हाथ में एक पत्र है इसे लेटर करते हैं और हाथ में वाच पहना हुआ है और इसे देखर हमें क्या मालूम हो रह लड़का किसी लड़का को किसी एक पत्र मिला और उससे पत्र को लेकर पढ़ रहा है और इस पार्ट से हमें मालू होता है कि पत्र की आशक्ता क्या हो सकता है और इस पार्ट से हमें पत्र के बारे में जानकारी मिलेगी और चित्र में यह पर चित्र के संबंदी तीन प्रश्ण दिये गये हैं चित्र में क्या दिखाई दे रहा हैं चित्र में लड़का तैली और हाथ में लेटर और हाथ में घड़ी पहना हुआ है ये दृश्य हमें इस चित्र में दिखाई दे रहा है और बालक क्या कर रहा होगा बालक हाथ में पत्र लेकर पढ़ रहा होगा और हमारे जीवन में पत्रों का क्या महतु है हमारे जीवन में पत्रों का बड़ा महतु है क्योंकि अलग-अलग प्रांतों में रहने बाले, अपने संबंधियों से, अपने मित्रों से कुछ विशय कहने का है तो, पत्र लिखकर कभूतरों से और जानवरों से बेजते थे, और नेक्स्ट जनरेशन में पोस्ट आपीस के द्वारा पत्र बेजते थे, और आजकल टेलिफोन और मोबैल के द्वारा अपने विश्यों को, अपने संदेशों को, संबंधियों को दूसरों तक पहुंचा रहे हैं और इस पार्ट का उदेश क्या है? और यह पत्र लेकन विदा है अपने विचार प्रकट करने का प्रयास करना किससे पत्र लेकन से अपने विचार प्रकट करने का प्रयास करना है ओर अपनी भावनाये दूसरों तक पहुंचाने केलिये अंटे यह रहे थे वाला मनसुलों वोनन भावालनी इतोरल वार्थकी चेर्चडानी की इफ लेटर अने इधी उका मन्ची साधनम लाट्थिवी अणटे मन्ची मार्गमन माट्टा कांडे एधायन मनम् पत्रू लो रासी पंपुच्छू एपड म blossoms म्म ममलिक मोबैल लो भेजीयु चेहश्चू लेदा ऑंटे फोनल McMwonाड़ लड़ चुकू कानी प्राचिलों कालम लोग कालू पत्र द्वाराने एविष्यानेना थेल्पेवार यह पत्र कौन लिख रहा है नेहरुजी ने लिख रहा है और नेहरुजी कौन है स्वतंत्र संग्रा में मुख्य पात्र में रह गये थे और नेहरुजी की बेटी इंदिरा गांदी है और इंदिरा गांदी का जन्म रहने से और इस पत्र के द्वारा अपनी बेटी को शुक्कामने देना चाहते थे और इसलिए यह पत्र लिखे थे और कहां से लिखे थे नईनी जेल से जब स्वतंत्रता संग्राम में कई लोग जेल में राय गये थे कुछ महिने कुछ साल तक और उसी तरह नेहरुजी भी जेल में थे और उसी समय अपनी बेटी इंदरा गांदी का जन्मदीन आया था और उसी वक्त अपनी बेटी के लिए शुपकामनाई देने के लिए यहाँ पत्र लिखे थे और यहाँ पर देखिए 26 अक्तूबर 1930 के दिन पत्र लिखे थे नहरुजी ने और प्रे इंदिरा इंदिरा कौन है उनकी बेटी प्रे इंदिरा और चोटों को हम प्रे कहते हैं और पत्र लिखने की जो विदी है यहाँ परती है और चोटेंग के लिए प्रे इंदिरा और चोटी है ना बेटी है इसलिए जन्म दिन पर तुम्हें कई उपहार मिलते रहे हैं और ये बाते कौन करें हैं नेहरुजी इंद्रा गांधी से करें हैं प्री इंदिरा जन्म दिन पर तुम्हें खई उपहार मिलते रहें और निको जन्म दिन संदर भांगा एन्नो कान कलो निको अंदरो इस्तुंटर तरवता शुप कामनाय भी दी जा रही हैं और उस्तुंटर शुप कामनाय सब बोलते हैं जन्म दिन के दिये सब क्या करते हैं विशेज बोलते हैं," और उसी तरह इंद्रा गांधी के लिए पत्र लिक रहे हैं नहरु जी," और इंद्रा गांधी से क्या का रहे हैं?" इंदिरा जन्मत दिन पर तुम्हें कई उपहार मिलते हैं और रुपकामने भी देते हैं पर मैं इस जेल में बैटा तुम्हें क्या उपहार बेद सकता हूँ कानि नेनु इजए यले लो कूछोंडि नीकु नेनु यलाँटि कानुकलने खोड इवलेंद इज एल्लों उन्नान कावट्टी ने निदिगर की रालेनु, एलांटि कानुकल ने कोड़नेनु इवलेनु आननी चप्तु नालेटारल। हा, मेरी शुपकामने सदा तुम्हारे सात रहेगी, आवनु, ना एक शुबाकांग्षिल एपड़ कोड़ा, नी तोपाटे, उन्टै, एंदु कान्टे, नाशिस्ट्र एपड़ कोड़ा, नी तोपाटु, उन्टै, नेन एककड़ उन्ना कोड़ा, नी, नीक मन्चिकाल गाल नेन एपड़ा, नी नाशिस्ट्र उन्टान गला नी अंटुन्णाड, उन्टै, इंदु कान्टे, इंद्रागांधी, तना पूर्त्र गावट्टी, तना पूर्त्र जैन्मदिने संदर्वांगा, तना देगर, लेक पोईनिंध कार्नांगा, जेलल्ल उनिन्ध कार्नांग क्या तुम्हें याद है कि जोन आफ आर्क की कहाने तुम्हें कितनी अच्छी लगी थी क्या तुम्हें याद है कि अंटे नेक गुट्टुना और नहरुजी कह रहे है कि इंद्रा गांधी से तुम्हें याद है कि जोन आफ आर्क की कहाने कितनी अच्छी लगी जोन आफ आर अने कथा नीको एंतबाग नच्चिन्दो नीकुट्टुन्दा अनांटुनाडु तुम स्वयंबीतो उसीकी तरह बन्ना चाती थी तुम स्वयंबीतो नुवो स्वयंगा आमेलागा अव्वालानी नुवो कोर्कुने दानी करू अपटलो पर साधारन पुरिश तता स्त्रिया इतने सासी नहीं होते कानी नार्मालगा उन्डेडिस जेंस इन्त साह संगा एवर कुड़ा उंडरू अनी निहरुदार चिप्तु नार्माला कूतुर्टु लेटरलो वे तो अपने प्रती दिन के कामों बाल बच्चों तता घर की चिंताओं में ही पसे रहते हैं ते मामलगा साधारन पुरिश कैसे होते हैं उतने सासी नहीं होते हैं और वे क्या करते हैं अपने प्रती दिन के कामों में और बच्चों की देखबाल में और कुछ जिम्मेदारीयों में फसे जाते हैं अंटे स्त्रीर गानी पुर्षिल गानी प्रती रोज वाला पलल पानुललो तरवाता वाला पिललल मंची चडल चूसकु नडंगलो तरवाता इंटी भाध्य तलमध्या इरक कुंटार आटला चिक्क कुपोतार खवट्टी कानी एक समय ऐसा आजाता है कि किसी महान उद्देश की पूर्ती के लिए सबी लोगों में असिम उच्चा बर जाता हैं उखोक सारी टायम उस्त्तुंदी एटलांटे वाला गुप्प उद्देशालनी वाला टॉर्गेतलनी वाला लक्ष्यालनी पूर्ती चेसकोडानिकी अंदर एंजेस्त्तुंटारू अपड़ वाललो चप्पले नंत उच्चाहमों निडिपोत्तुंदी अपड़ू अला निडिन अपड़ू साधारन वैन पूरुषिल गाने निडि वाल्लू वीरल अउत्तारू तरवात स्त्रीलू गुडा वीरनारूलो अउत्तारू एपड़ू एपड़ू उखपड़ वाललो गुडा उच्चाहमों निडिपोतुंदी मनंकुड़ एदन चेद्धां हमबी कुछ करेंगे और कभी उनमेबी ऐसा उच्चाह बर जाता हैं और ऐसा उच्चाह बरनेसे और साधारन पुरुषिभी वीर बन जाते हैं और स्त्रिया भी वीरांगनाये बन जाते हैं आजकल हमारे भारत के इतिहास का निर्मान हो रहा हैं आजकल हमारे भारत के इतिहास का निर्मान हो रहा हैं आजकल हमारे भारत के इतिहास का निर्मान हो रहा हैं आजकल हमारे भारत के इतिहास का निर्मान हो रहा हैं मैं बोले तो कोन है यहाँपार इनदिरागान दि और मैं बोले तो नहरुजी है और तुम बोले तो कोन हैं पुरा हैं, यंदु कंटे, इन्त स्रगूल कोड मने कल्डम उ talents जरूugen जरूugenी कें, इक पल्गा मि जरू कोड जरू Wiki यानि चप्तनत्, एक महान उद्देश हमारे सामने है, एक महान उद्देश है, और काउन सा उद्देश है, स्वसंत्र सांगराम में और लडाई करके, और हमें पूर्न स्वसंत्र हो जाना, इसका मुक्य उद्देश है, इसलिए इस मुक्य महान उद्देश आपने सामने है, कि इस्वतंत्र संग्रा में हम भाग लिए हैं इसलिए हम कैसे हैं भाग दिवान है हम लोग कैसे हैं भाग दिवान हैं हमारे सामने और इसकी पूर्ती के लिए बहुत कुछ करना है और इस उद्देश को इलक्षान नी अंटे मनना टॉर्गेट नी मनना गोल नी पूर्ती चैस कोड़ान की मनम यंते ना चैयाल सना उस्रम यंतो कोंत मनम चैयाल गदानी अंटना अब सोचना यह है कि इस महान आंदोलन में हमारा कर्तव्य क्या है इसमें हम किस तरह बाग ले परन्तो जो कुछ भी हम करे और यहाँ पर क्या करें है नहरुजी हम सोचना है क्या सोचना है इस महान आंदोलन में इस महान संग्राम में हमारा कर्तव्य क्या है हमें क्या करना चाहिए और सहसंत्र संग्राम चल रहा है और इस सहसंत्र संग्राम में हम बाग ले कर क्या करना चाहिए इसमें हम की स्तरह बागले इदीन लो मनम ये रगिंगा पार्टिस परचे आली परन्तु जो कुछ भी हम करे कानी मनम अन्नी गुड़ चे आली सब कुछ करना है अपना प्राण समर्पेत करना है तो भी करना है इसलिए अपना कर्तव को नीभाना है और कर्तव क्या है हमारा जीवन को समर्पेत करने का भी हम त्यार होना है हमें इतना आवश्य स्मर्ण रखना चाहिए कि उससे हमारे देश को हानी न पहुंचे हम ऐसे काम करना चाहिए कि समर्ण रखना समर्ण रखना माने क्या है याद रखना क्या याद रखना हम कुछ भी करें वो कैसे करना चाहिए और अपने देश के लिए हानी ना होनी चाहिए और हानी होने से हम क्या हो जाते हैं हार जाते हैं स्वसंत्र संग्रा में हार जाते हैं इसलिए कुछ भी अपना कर्तव है हम याद रखना चाहिए कि इससे हमारे देश के लिए हानी नहीं पहुंचना है एदयना मनमं चेसना पुड़ा अधी मनन देशानी की हानी कलकोणा उन्डाली अनी चिप्तुनाँ कई बार हम संदेह में भी पड़ जाते है की हम क्या करें क्या न करें कई बार हम संदेह में भी इन्टे एन्नो सारली पुड़ा मनकी योक डाउट उसने मने मनम एम चयाली, एम चय कुड़ुँ, यह निच्छे करना कोई सरल्म कार्य नहीं है एम चयाली, एम चयायादु अनेदी, इम डेसीशिन अनेदी, मनम कूँ चाला सुलवएन पनी कादु प्रोक कमाईदिवान प्रोक करें संदी नहीं प्रोक क्लिए तंसंद करेंम यह पर वहुते हैं निच्चे करने के लिए मैं तुम्हें एक चोटा सव उपाई बताता हूं इलांति डॉट ने कहने एपने अपने वस्ते गनका ये देना नूँँ निच्चे करने के लिए मैं एक चोटा सव उपाई क्या करना है और क्या नहीं करना है और इन विश्यों पर तुझे डॉट है तो मैं एक उपाई बताता हूं और ये बात कौन करें हैं नेहरुज करें हैं और तुम ऐसा कोई काम न करना जिसे दूसरों से चिपाने की इच्चा तुम्हारे मन में उठें तुम ऐसा कोई काम नहीं करना दूसरों से चिपाने की इच्चा तुम्हारे मन में नहीं आना क्योंकि किसी एक बात चिपाने चाती हो और वो काम गलत है इसलिए वो तुम्हारे मन में ऐसी इच्चा नहीं आने देना चाहिए क्योंकि किसी काम भी सब के सामने करना चाहिए किसी बात भी चिपाने की इच्चा मन में कभी भी नहीं रखना है एदैना नूँँ पनी चेशन पड़ू अदी इतरलू नोंडी दागे विदांगा उन्डाली अनी नी मनसले एपड कोडा कोरको कोड़ू अनी जप्तुनों किसी बात को चिपानेक्की इच्चा तबी होती है जब तुम कोई गलत काम करती हो किसी बात दोसरोंचे तुमची पाती हो और वो बात गलत है ये बात तुझे याद रखना है बहुदूर बनो और सब कुछ स्वयम ही टीक हो जाएगा बहुदूर बनो बहुदूर माने क्या है सासी बनो और धैरिवान बनो और सब कुछ स्वयम ही टीक हो जाएगा सब कुछ टीक हो जाएगा धैरिवान से रहने से सभी काम टीक हो जाएगा और यदी तुम डर्ना पड़े या जिसे टीक हो जायगा यदी तुम बहुतूर बनोगी तो तुम आयसी कोई बात नहीं करोगी जिसे तुम्हें डर्ना पड़े या जिसे करने में तुम्हें लज्जीत कोना पड़े यदेना पणी नुवाला चेस नाट्टे ते अपड़ू अलांटी पणी चेस नान्द कुन्हें चाला सिग्गु पड़ाल सोस्तुरंदी और किसी काम करना चाहे तो वो काम के बारे में चिपाने की जरूरत नई रखना है और दूसरों के सामने करना है तुम्हें यह तो मालम ही है कि बापूजी के नेत्रतों में स्वतंत्रता का जो आंदोलन चलाया जा रहा है उसमें छीपा रखने की जैसी कोई बात नहीं है तुम्हें यह तो मालम ही है नीक बागतेल सु एन नंटे बापूजी नेत्रतों में लो आंटे आयना लीडर्शिप लो उन्ना फ्रीडम स्ट्रगुल लो अतनु नड़कत्तु नड़का दा आयते दांडलो एदैना नीको विशेम राच पेट्टाल सिना उस्रम निके में कन पिच्छिन्दा आलांटी विशेल कोड़ एव कोड़ लेव पदानी अंटु नर्ट्ट हमतो सबीकां दिनके उजाले में करत्वे हैं दिनके उजाले में एण्टे ममलगा अंदर की तेल सेला चेस्तर नंड़का अंदर की तेले कुणना डाच पेट्टि वेरे लाग प् चेस्तुनार। अच्छा बेटी अब विदा सरे इंका इपटिकी सेलव। अटे इवन्नी विश्याले एंदु कामेत चेक्तुनार। आमे उट्टिनरों जर्पकुनन दुवाला जर्पकुने रोजु इननुची ओक मंचे मेसेज नी तनर पूत्र की वालन कुनार। एक अच्छा संदेश अपनी बेटी तक पहुंचाना चाहते थे। इसलिए नेहरुजी और गांधी के बारे में स्वतंत्र संग्राम के बारे में कहा। क्योंकि स्वतंत्र संग्राम में भाग लेना और कुछ भी करने का जो करतवी निवाने का मौका उन्हें मिल रहा है। इसलिए वे अपने आपको भागिवान समझ रहे हैं। इसलिए और ये पत्र के द्वारा अपनी बेटी में दुरुडता लाना चाहते हैं। इसलिए इस पत्र में स्वतंत संग्राम के बारे में और भाग लेने सथ क्या करना हैं। और इसे वीशे के बारे में नहरुजे ने पत्र लिखा। और वीदा हमाने क्या हैं। सलवू। गेंटे इंका उन्टानों अंचपना मनमाटा। भारत की सेवा के लिए तुम बहुदूर सीपाही बनू। भारत की सेवा के लिए भारत देशन सेव करकू। अंटे सर्वचे अडानी की नुवू उक ब्रेव लेडी लागा नुवू तयारव। यही मेरी शुपकामने हैं। इरे नायुपका शुबाश इस्सुलो ने चप्तुना। लास्ट की विदांदा लेडरनी कम्प्लिट जीए सर्व। एकड़ तुम्हार पीता नुवू एक्च्वलगा इकड़ लास्ट कीड़ आवाली लेडर रास्त नौक्ट। कानि, इकड़ नेहरु गारू इकड़ रासनर चुपिस्तनार, तुम्हारा पिता, जोहार लाल नेहरु अब बताएए और यह पत्र कौन लिखे और किसे लिखे यह पत्र इंद्रा गांदी को जोहार लाग्ची ने लिखे और किसके बारे में जन्म दिन की शुक कामनाये देते हुए कुछ अच्छे विशय इंद्रा गांदी तक पहुंचाने के लिए यह पत्र लिखे और कहां से लिखे थे नैनी जेल से लिखे थे 15 30 अक्तूबर में लिखे थे और यह सारी विषय senza इंद्रागांदी के लिए उपयोग में लाने वाले हैं और इन वेशयों को जानकर इंद्रा गांधी अपने मन में देश के प्रती प्रेम भावना रखती है और देश के लिए प्राण देने के लिए भी तयार हो जाती है यहाँ पर देखिए जवहारलाल नहरू जी है और उनकी बेटी इंद्रा गांधी जी है और ये पत्र पंडि जवहारलाल नेहरु ने अपनी पुत्री इंद्रा को लिखा था और ये नाइनी जेल से अक्तोबर में लिखे थे और इंद्रा गांधी जी को जन्मदिन की शुप कामनाय देते हुए लिखा गया पत्र है नेहरु जी कहते है कि जेल में रग कर मैं जन्मदिवस पर कुछ उपहार कुछ नहीं दे सकता इसलिए मेरी शुप कामनाय तुमारे साथ कभी भी होती है और तुम भी कि कुछ भी करने का जो कर्तव है और वह सब के सामने करना में ौर दूसरों से चिपाने की जरुरत नहीं है। और इस स्वतिंत्र संग्रा में हम भी बाग ले रहे हैं इसलिए हम भी बागयवान है क्योंकि स्वतिंत्र संग्रा में और गांधीजी से हम इस संग्रा में बाग ले इसलिए हम भाग्योन है और यहां पर कह रहे हैं कि तुम भी क करतवी निभाने के लिए कुछ भी करो और उस करतवी को निभाने के लिए किसी के सामने किसी बात भी छीपाने की जरूरत नहीं रखना है और कोई बात चिपाना है तो तुम गलत काम कर रही है ऐसे समझ में आना